गुड आफ्टरनून आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से मेरा 10 डॉलर का लॉस हो गया स्कैल्पिंग पे और वो क्यों हुआ उसका रीज़न मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं TradingView चार्ट देख रहा था और इस TradingView चार्ट में ये साइबर का चार्ट खुला हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हो जो टॉप बना हुआ है, यहाँ पे इन कैंडलों को ध्यान से देखोगे तो ये जो इसका क्लोज़ है, जो आप यहाँ लाइट राइट इधर देख सकते हो, इसका जो क्लोज़ है नौ एक सौ चालीस है और इसका ओपन जो है वो है नौ एक उनतालीस। तो इस कंडीशन को देखते हुए ये क्या बन रहा है, बीरिश हरामी पैटर्न। ओके, अगर मैं इसको रिफ़्रेश भी कर दूं इस चार्ट को तो भी आप देखोगे प्राइस चेंज नहीं होता है। ये इसका क्लोज है नौ एक चालीस, इसका ओपन है नौ एक उनतालीस। ओके, अब हम चलते हैं हमारे एम टी फाइव पे। ये एम टी फाइव पे जो डेटा ब्रॉडकास्ट होता है वो सेम binance के सर्वर से आता है। यहाँ पे आप देखोगे तो उसका क्लोज है नौ एक सौ, ये वाला, ये वाला पॉइंट है हमारा, इसका क्लोज है नौ एक चालीस और इसका ओपन है, इसका ओपन आपका ऑलमोस्ट बराबर ही है, यहाँ पे दिखा नहीं रहा है। Wait, let me show the O H L C. Okay, तो अभी आप यहाँ पे इसका देख सकते हो कि ये यहाँ पे ऑलमोस्ट ये दिखा नहीं रहा है कुछ रीज़न के कारण। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ऑलमोस्ट, अगर यहाँ पे मैं एक लाइन भी इस तरीके से डालूँ तो आप देखोगे ऑलमोस्ट बराबर है। ओके, तो मतलब ये क्लोज जो है ये ओपन के बराबर है। अब हम binance पे चलते हैं, binance के साइबर के चार्ट पे चलते हैं और यहाँ पे मैं एक इस पर एक बार इसको रिफ़्रेश कर दूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये सेम चीज़ जो है, ये आप इधर ये जो यहाँ पे आप देख सकते हो ये इसका क्लोज है नौ एक सौ चालीस, ये आपको दिख रहा होगा। इसका जो ओपन है वो है नौ एक चालीस, मतलब ये binance का चार्ट सही है, मेरा एम टी फाइव का चार्ट सही है, बट TradingView में जो ये चीज़ बना हुआ है इसके कारण मेरा नुकसान हो गया, क्योंकि ये ऐसा पैटर्न बना ही नहीं था बीरिश हरामी, लेकिन इस पर मिटिगेट मतलब इमिटेट कर रहा था। जस्ट लाइक आप देख सकते हो कि ये गैप है, इस कारण, इस डेटा एरर के कारण मेरा टेन डॉलर का नुकसान हुआ, क्योंकि मैं अपना सिस्टम हमेशा यूज़ नहीं करता हूँ। मैं एक्चुअली में कभी कभी TradingView भी यूज़ करता हूँ, बट अभी इसको देखने के बाद मैं इसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करूँगा, क्योंकि डेटा एरर्स जो होते हैं ये scalpers के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस होते हैं।
हो सकता है आपको बड़े टाइम फ्रेम फोर आवर वगैरह में प्रॉब्लम ना आए, लेकिन ये जो data errors one minute chart पे होते हैं ये बहुत ही क्रूशियल होते हैं और scalper को लॉस करा सकते हैं।